दोस्तो, स्वराज अभियान की और से हम सब ने एक बहुत बड़ी चुनोती खुबूर की है जै किसान आंदोलन स्वराज अभियान का पहला बड़ा आंदोलन है आज किसान संकट में है किसान की जेब में पैसा नहीं है सर पे करजे का बोज है बचीती जमीन उसके पाउं के तले वो भी अब च्छीनी जा रही है इस संकट की घड़ी में किसान अकेला है ठका हारा है पुराने किसान आंदोलन बिखर चुके है आज उसके साथ कोई रही खड़ा है उसके साथ मुझे और आपको खड़ा होना है उसके साथ खड़ा होगा जै किसान आंदोलन उसके साथ खड़ा होगा स्वराज अभियान इसके लिए हमें क्या करना है गाउं गाउं में जाना है जाने से पहले किट अपने साथ जरूर लेके जाईएगा गाउं में जाएंगे किसानों से बात करेंगे भूमी इन से भी बात करनी है सिरफ भू स्वामियों से नहीं उन्हें जा जाके अपनी बात समझाएंगे अपना पैंफलेट देंगे अपनी तीनों मांगे उन्हें समझाएंगे यहाद है न तीनों मांगे पहला ये कि मोधी सरकार ने जो भूमी अधिग्रहन अध्यादेश ये जो बिल संसत के सामने रखा है संशोधन का ये बिल खारेज होना चाहिए वापिस लिया जाना चाहिए दूसरी मांग होनी चाहिए इसकी भी कि सरकार गारंटी दे कम से कम 100 रुपया हर व्यक्ति का हर दिन के हिसाब से पांच लोगों का परिवार है तो 15,000 रुपया महीना इसकी सरकार गारंटी दे और तीसरी बात अगर फसल को नुकसान होता है ओले की वजए से बारिश की वजए से सूखे की वजए से तो किसानों हर किसान को मुआपजा मिले पूरा मुआपजा मिले समय से मुआपजा मिले बिना भरष्टा चार के मिले ये तीनों बात हमें समझानी है जो इन बात से सहमत हो फिर उनसे कहना है कि आप अपने खेत की मिट्टी एक कलश में, हांडी में, पात्र में हमें देंगे साथ में गाओं का नाम और उनका फोन पर नोट करना नहीं भूलना है बताना है कि आपके खेत की मिट्टी को लेके हम दिल्ली तक जाएंगे फिर उनको जोड़ना भी है, पूछना है गाओं में से कितने लोग हैं, जो हमारे साथ दिल्ली चलेंगे पूछना है कितने लोग हैं, जो पडोसी गाओं में जा सकते हैं, जो थोड़ी सी भी दिल्जस्पी ले उससे वहीं कहना है कि आप मिस्ट कॉल करके जैक साना अंदूरन से जुड़ जाएए मिस्ट कॉल नमबर याद है ना 01146666662 मिस्ट कॉल करनी है जो वॉलेंटियर बनने को तयार हो उनका वॉलेंटियर का फॉर्म वहीं भरा लेना है एक बात और याद रखनी है वापेस आके रिपोर्ट भी देनी है किस गाओं में गए करश लिया के नहीं कितने वॉलेंटियर जुड़े सब ये इमेल से हो जाएगा वेबसाइट से हो जाएगा ताकि अगले दिन आपको भी पता लगे कि आपका राज्य आपका जिला कहां पहुँच गया है मिलके हमें काम करना है बहुत बड़े चुनौती हम सब ने ली है आज किसान की संकट की घड़ी में किसान के साथ खड़े होना है हम सब को